हेलो स्टुदेंट्स इस वीडियो में सॉल्फ करते हैं क्वेशन नमर फेटी एक इसमें दिया वाइंद गिवन फिगर पी एस आर आर टी क्यू एंड पी एक्यू आर थी सेमिसे सेमिसेर्कल्स ऑफ डामेटर 10 सेंटीमेटर 3 सेंटीमेटर एंड 7 सेंटीमेटर रिस्पेक्टि अर प्लस टीकू ठीक ह 25 एंड तीनों लัंद का सम करके हमें बताना है लैंथ पिए सार प्लस लेंथ प्लस लेंथ प्लस लेंथ आर टीक्यूày 0लन्थ को हमें क्यलक्लेट करना होगा है कि जैंय यह थी सेंटीमेटर मीं चा रिया वा है понад सेंटीमीटर तो हम उसको रेडियस में convert कर लेते हैं radius of semicircle PSR इस semicircle का radius क्या हो जाएगा diameter 10 है तो radius हो गया 5 फिर इस वाले semicircle का RTQ का diameter दिया है 3 तो radius हो जाएगा 3 by 2 और इस वाले semicircle का diameter दिया है 7 तो radius हो जाएगा 7 by 2 ठीक है इसके बाद calculate करते है perimeter of shaded region equal to length PSR प्लस length PAQ प्लस length RTQ ठीक है अच्छा और यह जो length है PSR यह क्या है half circle तो पूरे circle का boundary निकलते हैं तो यह formula क्या हो जाता है 2 by r तो अगर सिर्फ half circle के boundary को calculate कर रहे हैं तो इसको 2 से divide कर देंगे तो formula क्या बन जाएगा पाई आर ठीक है तो length PSR तो पाई radius इसका radius क्या है 5 तो पाई इंटू 5 प्लस length PAQ तो यह यहाँ पर LCM ले लेंगे पाई का value हमें use करना है 3.14 तो LCM ले लिए 2 5 के नीचे है 1 1 2 जा तो 5 2 जा 10 प्लस 7 प्लस 3 यह आ गया 3.14 इंटू 10 प्लस 7 प्लस 3 हो गया 20 by 2 2 से कड़ जाया 10 बार में तो 3.14 इंटू 10 यह हो जागा 31.4 cm ठीक है बस यह ही find करना था में find the perimeter of the shaded region या गया 31.4 cm और यह question हमा रहा हो गया complete मिलते है next video में next question के साथ कर दो